हेलो फ्रेंट्स, मलीना ये 2000 की मुवी आज में आपको एक्स्प्लेन करने वाला हूँ एक छोटा लड़का एक औरत की पैप में पढ़ जाता है इसके बाद क्या होता है, ये आज की मुवी की स्टोरी लाइन है इस मुवी की स्टोरी लाइन तो सिंपल लगती है और बहुत सारी चीसे ये रिवील करती है सोसाइटी किस तरीके से लोग को देखती है और इस्पेशली औरतों को देखने का सोसाइटी का नजरिया इसकी एक कम्प्लेट इंसाइटी मुवी देखकर जाती है मुवी स्टार्ट होती है और मुवी की सेटिंग हमें दिखाई जाती है मुवी जो है कि इटली के एक शहर में चल रही है हमारा मेन क्यारेक्टर एक छोटा लड़का रिनेटो हमें दिखता है इनके कंट्री में वार का इलान हो जुका है पर आज उसे बाइसिकल मिली है तो बहुत खुश है बाइसिकल लेकर यह बड़े वच्चों के पास चला जाता है इन बड़े लड़कों का एक exclusive गैंग है जिसने रिनेटो को भी शामिल होना है इसी वज़े से इसने साइकल बाइ की है क्योंकि इन सब के पास साइकल है रिने तो जब साइकल लेकर आता है तो इसके वो फ्रेंड्स बन जाते है यह बात ही कर रहे होते है तब ही वहाँ से मलीना आती है ये सब लड़के बैट जाते है और मलीना को देखने लग जाते है रेने तो मलीना को पहली वार देखता है तब ही उसे प्यार हो जाता है मलीना एक बहुत ब्यूटिफुल वारत होती है और सब लोग इसके पीछे होते है जब मलीना इनसे पास हो जाती है तो अलग कॉर्नर पर आ जाते है और फिर से उसे देखते है जैसा करते करते है शहर तक वो पहुचते है मलीना इन सब के है एक टीचर की लड़की होती है यह टीचर डेफ होता है तो मलीना को लेकर इनसे वो बहुत मजाग करते है ये सब लड़के समुंदर के पास बेट कर अपने आपको मेजर गर रहे होते हैं इसमें से एक लड़का ब्रैक करता हो कहता है ये लड़का कहता है कि मलीना ने मुझे एक बार सिगरेट लाने के लिए बोला था जब वहा गया तो उसने अपना रोब नीचे किरा दिया मैंने उसे पुरा नेकट देखा है इसी तरीकी की स्टोरिस सब लोग मलीना के बारे में बनाता है तो फिर इमेजिन करता है कि वो भी मलीना के घर के सामने है और मलीना ने उसे सिगरेट लाने के लिए बुलवाया है उसके फ्रेंड ने जो स्टोरी कही थी यही स्टोरी अपने माइंड में रीक्रियेट करता है अब रहने तो को लगता है कि वो बड़ा हो चुका है हाप पैंट्स पहनना उसे जरा गलत लगता है तो अपने फादर की पैंट लेता है और उसे अल्टर करवा कर लाता है जब उसके फादर को पता चलता है तो बहुत ही जीट जाते है यह से कुट्टे जैसा मारते है यह अपने फादर को कहता है कि मुझे शरम आती है उसके फादर और वो फिर डील बनाते है उस वक्त इटिली में मुसुलीनी का राज था इसके फादर कहते है कि जिस दिन मुसुलीनी मर जाएगा उस दिन में तुम पैंट दिल वाँगा रनी तो भी इसके लिए मान जाता है रनी तो रात में जाकर मलीना के घर में एक होल बना कर देखता है कि उसके घर में चल क्या रहा है मलीना अपने घर में अकेली होती है उसका हस्बंड वार में चला गया होता है रनी तो जब बारबार शॉप में जाता है तो मलीना के बारे में सब कुछ लोग बात कर रहे होते हैं कहते हैं कि मलीना का कोई न कोई तो होगा जो उससे help करता होगा उसका husband बाहर चला गया है तो उसका किसी के साथ affair है सिर्फ rumors फैलाने का काम सब लोग करते है मलीना बहुत अकेली होती है अपने हस्बन का लेटर पढ़ती है उसे बहुत बुरा रगता है रने तो अब उस पर हमेशा स्पाइक करने लग जाता है और सब कुछ देखता है वो फिर से रात में होल से मलीना के घर में देखता है मलीना म्यूजिक सुन कर डांस करी होती है यह शहर में जाकर सिर्फ धुन से शौपर को बता रहा होता है कि उसे एक गाना चाहिए शौपर भी चरब परिशान हो जाता है वो उसे बोल के लिए कहता है रने तो को बोले आताते है और यह सीड़ी उबाई कर लेता है रात में यही सीड़ी लगा कर वो सुनता है इसके पास एक छोटी सी भूग होती है जैसे में nude paintings होती है इसमें भी वो मलीना को ही देखता है मलीना को देखकर imagine करता है कि वो उसके पास आ चुकी है वो उसके room में ही है और अपने आपको please करने लग जाता है समूदर के पास आकर मलीना को एक letter लिखता है उसमें लिकरा होता है कि मुझे पता है कि तुम्हारे लाइफ में मेरे सिवा कोई भी नहीं है जो भी लोग कहते हैं या सब कुछ गलत है इसका कुछ भी करेज नहीं होता और लेटर फेक देता है मलीना का अब वो पीछा करते करते हैं शेहर में भी आ जाता है शहर में हम देखते हैं तो सब लोग मलीना को देख रहे होते, जवान, भुढे सब लोग रने तो फिर मलीना का पीछा करते करते, एक घर तक आ जाता है इस घर में उपर के खिडकी से मलीना के लिए कोई चावी फेकता है और मलीना अंदर चली जाती है जैसे लोग कहते ही है वैसे रनेतों को लगता है कि इसका इस आदमी के साथ अफेश जल रहा है अब रनेतों को लगता है कि उसके साथ दोका हुआ है वो ठेटर में बैठा हुआ दिखता है वो ठेटर में जो फिल्म जलती है इसमें भी उसे अपना ही सीन दिखता है इसमें वो मलीना को confront कर रहा है कि क्यों उसने उसे दगा दिया यह heart broke हो जाता है इसे और भी curiosity है कि मलीना किसके साथ है तो वो फिर से उसका पीछा करता है यह घर second floor पर होता है तो जड़ कर second floor पर आ जाता है जब जड़ कर उपर आ जाता है तो वो मलीना के फादर का घर होता है इसे फिर से अच्छा लगने लग जाता है रने तो फिर से दिन राद सिर्फ मलीना को imagine करता है fantasies बनाता है और अपने आपको please करता रहता है उसके बेड़ के आवाज आती है तो उसके फादर उसे बहुत डाटते है पर फिर भी मानने वाला नहीं होता नेक सिर्फ में हम देखते है कि रने तो अपने friends के साथ होता है उसके friends बात कर रहे होते है कि मलीना का husband वार में शहीद हो गया मलीना उसके फादर की घर पर होती है यहाँ भी रने तो आ जाता है उसे बाहर से ही देखता है पर वो imagine करता है कि वो अंदर चला गया है जाकर कह रहा है कि हमेशा मैं तुमारा खैल रहूँ सिर्फ मुझे थोड़े से साल दो पड़ा होने इसके बाद उससे kiss कर रहा है यह सब imagine करकर वहाँ से चला जाता है अब रने तो जहाँ भी जाता है तो सब लोग मलीना के बारे हमी बात कर रहे होते है मलीना का किसके साथ affair है इसके वो थेरिस बनाते है रने तो कोई अच्छा नहीं लगता यह लोग जब रने तो को दूद लाने के लिए के लिए कहते है तो इसमें वो थूप देता है मलीना के खिलाफ कोई जाए यह उसे अच्छा नहीं लगता रने तो फिर जज आता है जज में वो डारेक्ली गौट से बात नहीं कर सकता क्योंकि वो उसे अपनी एच का नहीं लगता वो एक अपोस्टल से अपनी सब बात कहता है वो कहता है कि हम एक डील करते मलीना को तुम सही से रखना और मैं हमेशा तुमारे कैंडल चलाता रहूंगा रने तो एक दिन जब मलीना पर नज़र रख रहा होता है तो वो अपने कपड़े निकाल रही होती है तो उसका बलाउज वो बाहर ही रख देती है रने तो जाकर ये बलाउज लेकर आता है ये फेश से रात में मलीना को इमेजिन करता है और ये बलाउज अपने फेश पर रख कर रात में सो जाता है अगले दिन इसके फादर ही देखते है गर में बहुत ही तमाश है खड़ा हो जाता है इसकी मदर रोने लग जाती है इसके फादर इसे मारने लग जाते है ये बलाउज इसकी मदर जला देती है सब लोग अब डिस्टब हो जाते है इसके फादर इसका रूम बन कर देते है रने तो बाहर नहीं जा सकता तो खाना भी चुका है और चुका हुदाए. और चल्यवां जाते है. पहली बात ही कर रहा होता है. अब और उसका फाइट हो जाता है. आप हुद जाता है. तो वहां एक LGBT और चुके. यहार रनेतों को पता चलता है कि इन दोनों में relationship है जब ओफिसर मलीना की घर से बाहर निकलता है तो उसे एक doctor देखता है यह doctor उसके पास जाकर कहता है कि मलीना मेरी फ्यान से है तुम कैसे उसके घर से बाहर निकल सकते हो इन दोनों में fight हो जाती है तबी डॉक्टर की वाइब भी वहाँ आ जाती है डॉक्टर की वाइब इसका पीचाई कर रहे थी क्योंकि इसे पता था कि इसका कही ना कही चक्क covered चल रहा है यहां और भी लोग का जाते है और यह बड़ा issue बन जाता है सबको लगता है कि मलीना ने डॉक्टर के साथ यानि एक मैरिट आदमी के साथ सम्मन्द बनाया है इसे वज़े से इसे जेल भी हो सकती है मलीना अब एक लीगल टरबल में है तो एक एडवोकेट के पास आती है जब इसका कोट चलता है तो डॉक्टर केता है कि मेरी फियान से है मलीना से सवाल पूछ जाते है मलीना केती है ये डॉक्टर सिर्फ मेरे घर पर एक बार ही आया था और वो भी मेडिसिन डेने के लिए हम दोनों में कुछ भी सम्मन नहीं है ये डॉक्टर वो कितना स्टर्ड है यही दिखाने के लिए मलीना का और उसका रिलेशनशीप है ये बता रहा था एक्च्छल में ऐसा कुछ भी नहीं था मलीना से जब आर्मी ओफिसर के बारे में पूछा जाता है तो कहती ही कि ये मेरा परसनल मेंटर है इसे जानने का हक किसी को भी नहीं है स्कैंडल की वज़े से उस आर्मी ओफिसर के बदली हो जाती है अब रात में हम देखते हैं कि मलीना के घर पर लॉयर आया हुआ है ये उसे टच करनी कोशश करता है तो मलीना उसे पैसे देती है वो कहती है कि इससे जादा में तुम्हें कुछ भी नहीं दे सकती ये लॉयर केता है कि मेरी फेस तो इससे बहुत ही जाता है वो मलीना को जगड लेता है और उसके साथ इंटिमेट हो जाता है ये सब रने तो देख रहाता है मलीना भी कुछ करनी पाती अब थोड़ा डाइम गुजर जाता है और रने तो को बहुत ही डिप्रेसिंग रगता है इस डॉक्टर को सब लोग लूजर समझते हैं कोई भी लड़की इसके पास ने जाती क्योंकि वो स्टिंग करता है यह मिडल एज है फिर भी अपनी मदर के साथ ही रहता है रने तो उस दिन के बाद मलीना के घर पर नजर रखने के लिए नहीं गया है मलीना अब इस लॉयर से शादी करने वाली है रने तो कोई सुनकर बहुत ही बुरा लगता है और मलीना को लेटर लिखता है कि उसके साथ तुम कैसे पूरी जिन्दगी वीता सकती हो उसकी टीचर उसके पास आती है और यही सवाल वो अपनी टीचर से भी पूछ लेता है उसे लगता है कि वो मलीना ही है यह यहाँ बहुत मार खाता है रने तो अब डॉक्टर पर नजर रख रहा है डॉक्टर्ज अपनी मदर को कहता है कि वो मलीना से शादी करने वाला है तो उसकी मदर उसे बहुत मारती है सबने अफ़ा बनाई है कि मलीना सब लोगों के साथ सोती है इसी वज़े से उसकी मदर उसे बहुत मारती है अब मुवी में मुसुलीनी मर चुका है तो रेने तो नहीं पैंड मिल जाती है मलीना लोयर से शादी नहीं करना जाती तो उसे वो मना कर देती है इसके बाद मलीना की financial situation बहुत ही खराब हो जाती है मलीना को उसके husband के भी pension अब मिल ने रही तो उसके खाने पिने का भी बहुत बड़ा problem हो जाता है उसके बहुत बदनामी हो गई है तो अगर उसके पास specific होते है तब भी उसे कोई सबजिया वागिरा नहीं देता मलीना एक दूसरे आदमी से मिलती है और उसे वो bread लेती है इसके बदले में के भी इसके साथ intimate होना चाता है अब next year में हम देखते हैं कि इनके शेहर के उपर से प्लेन कुजरते है और बहुत बड़े bombs इन पर डाल देते है इसमें मलीना के father मर जाते है इस funeral पर सब लोग उसे कहते है कि उसका सहारा बन सकते है पर इन सब को सिर्फ इसके साथ intimate ही होना होता है रात में मलीना के पास खाना देने के लिए कादमी आता है ये फिर से उस पर जबग पड़ता है इस बार मलीना रेजिस नहीं करती अब नेकसिन में हमें दिखता है कि मलीना ने पुरा makeover कर लिया है मलीना पैसे कमा सके इसलिए prostitution में चली जाती है ये सब देखकर रनेतों को बहुत ही बुरा लगता है ये depressed हो जाता है कुछ भी खाना पिना नहीं कर रहा होता सब को लगता है कि भूद ने इसे पचाड लिया है इस पर सब treatment होती है जाज में भी इसे लेकर जाया जाता है पर ये सब कुछ काम नहीं करता रनेतों के फादर समझ आते है कि इसकी बिमारी अलग ही है इसे directly वो red light area में एक prostitute के पास लेकर आते है जब ये prostitute रनेता के साथ होती है तो इसे लगता है कि ये मलीना ही है वो मलीना को ही imagine करता है अब थोड़े दिन गुजर जाते है इटली war में जीच चुकी है और वहाँ जशन मनाया जा रहा है मलीना prostitution करने लग गई है तो गाव की सब औरते अब उस पर बहुत ही चिड़ी हुई है अब सब wife decide करती है कि वो मलीना को सहर से बाहर निकाल देगी उसे बहुत मारते है मलीना भी वहाँ से निकल जाती है रने तो मलीना को जाते होई देखता है थोड़े दिनों बात मलीना का husband गाव में आ जाता है यह मरा नहीं था इसका heart टूट गया था और सबको लगा था कि यह मर चुका है यह गाव में आता है पर इससे कोई बात नहीं कर रहाता जब अपने घर पर पहुचता है तो वह इमिगरंट्स रह रहे होते है यह फिर आर्मी के ओफिस में आ जाता है यहाँ उसे बताया जाता है कि मलीना प्रोस्ट्रूट बन चुकी है इसे बहुत ही दुख होता है यह नीचे आकर अपने कुछ फ्रेंड से बात करता है मलीना के बारे में पुछता है यह सब कहते है कि किसी रेड लाइट एरिया में होगी यह इसकी इंसर्ट करते है हस्मन और उनकी फाइट हो जाती है पर हस्मन ही गिर जाता है उसका हाट टुटा हुआ है पूरी चीज़े लोग मलीना के बारे में खेते है और मुझे पता है कि हमेशा तुम से ही प्यार करती थी उसने जो सब चीज़े की उसने सिर्फ अपना गुजारा करने के लिए की रानेतों को पता है कि मलीना कहा गई है तो उसकी लोकेशन हो बता देता है हजबन भी मलीना को लेने के लिए चला जाता है थोड़ी दिनों बाद मलीना और उसका हजबन गाव में वापस आ जाते है सब लोग इन्हें देखने लग जाते है पर इन्हें कुछ फरक नहीं पड़ता नेज़ दिन मलीना सबसी लेने के लिए आती है यहां सब लोग बात कर रहे होते है फिरसे वापस आना यह बहुत courageous था मलीना को कुछ लोग sympathize करने लग जाते है उसने इतना सब कुछ जलाए तो उन्हें बुरा लगता है मलीना का हजबन अब उसके साथ है उसे protect कर सकता है इसी वाज़े से उसे फिरसे अब सब लोग respect देने लग जाते है मलीना घर वापस जा रहे होती है तब उसकी सबजिया नीचे गिर जाती है रनी तो उसके पास जाता है और यह सब उठाने में उसे मदद करता है जाते जाते उसे कहता है कि अब तुम्हारी life के लिए good luck मलीना भी smile देती है और रनी तो वहाँ से चला जाता है रनी तो कहता है कि अब मैं वहाँ से भाग गया मेरी innocence से मेरी पुरानी life से मैं भागता ही चला गया उसके बाद मैं बहुत सारी लड़कियों के साथ रहा हूँ हमेशा मुझसे पुछती थी क्या तुम मुझे याद रखोगे पर हमेशा सिर्फ मैंने मलीना को ही याद रखा है यही ये movie end हो जाती है अगर हम इस movie में देखे तो मलीना का husband चला गया तो society सब उसके खिलाफ होगी उसके बीचे rumors बना लग गई वो एक औरत है तो सिर्फ उसे objectify करने लग गया मलीना उनकी sexual desires complete करने का सिर्फ एक जरिया था रने तो भी मलीना से attracted था और firstly उसे objectify कर रहा था पर वो जब मलीना को दिन रात देखने लग गया किसी की भी live में क्या चल रहा है कभी हम जान नहीं सकते उसके बारे में rumor करना कितना गलत है यह मुँ हमें हमें बताती है मलीना को सब लोग जो समझते थे बाद में मलीना वही बन गई उसके बाद भी सब लोगने उसे मार मार कर गाव से बाहर निकाल दिया उने तो समझ गया था कि वह सच उच में अगर मलीना से प्यार करता है तो मलीना को उसे जाने देना चाहिए इसलिए मलीना का हस्बन वापस आया तो मलीना के बारे में सब कुछ सच उसने उसे बता दिया अज के वीडियो हम यही कतम करते है अकर आपको यह वीडियो अच्छा लगा तो लिए इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा बहुत सारी इसे मूज लेकर आता रहे तो तो प्लीज चैनल को सब्स्राइब कर दीजिए और बेल नुटिविशन आइकन दबाने में मत भूले हम वीर से मिलेंगे और एक नए मूवी के साथ तो के लिए थैंक्यू और आप अपने आपका खैल रखे